ट्रेजिडी किंग दिलिप कुमार ने हाल ही में अपना 97th birthday सेलिब्रेट किया और दिलिप जी के जन्मदिन के मौके पर उनकी पतनी साइरा बानू का एक इंटर्वी हुआ इस इंटर्व्यू में साइरा ने दिलिप कुमार की तबियत को लेकर कई बड़े रास खोले जिसके बाद दिलिप जी के फैंस काफी स्यादा परिशान है जी हाँ बता दे आपको एक समय था जब दिलिप कुमार के जन्मदिन पर आलिशान जशन का आयोजन किया जाता था जिसमें पूरी फिल्म इंडस्ट्री शरीक होती थी फिल्म इंडस्ट्री के तमाम बड़े सितारे इस आलिशान जशन का हिस्सा बनते थे लेकिन अब ऐसा होते हुए नहीं देखा जाता साइरा बानू से सवाल किया गया दिलिप कुमार की तबियत को लेकर और साइरा ने कहा कि तबियत उनकी नासाज है नीमोनिया उन्हीं हो गया और डॉक्टर्स ने मना कर दिया है कि पार्टी मत करें डॉक्टर्स ने दिलिप साहब को ज्यादा एक्स्पोजर ना करने की सलह दे दी है डॉक्टर ने कह दिया है कि दिलिप कुमार को ज्यादा स्ट्रेन नहीं करना और इसी वज़ा से दिलिब जी को फिलहाल पूरी तरह से भीड भार से दूर रखने का फैसला हमने किया है दिलिब कुमार के फैंस जो ये सोच रहे थे कि अब साहब पूरी तरह से ठीक हैं उनके जन्म दिन पर जो इंटर्वियू सायरा बानू ने दिया है कि उम्र के इस पड़ाफ पर पहुँचे दिलिब कुमार काफी ज्यादा तकलीफे सह रही है खेर हम यही दूआ करेंगे जल्द सी जल्द दिलिब कुमार ठीक हो जाएं जिस पी तरह की तकलीफे वो जेल रही हैं इन सब से आगे हो जाएं नेक्स्ट नाइन नीउस से मेघा की रिपोर्ट